अब से अगर आपको कोई नया मुबाइल नंबर या टेलिफोन कनेक्शन लेना है तो आपका KYC पूरी तरह से डिजिटल होगा यानि KYC के लिए आपको किसी तरह का कोई कागर जमा नहीं करना होगा पोस्ट पेड सिम को प्रिपेड कराने जैसे सभी कामों के लिए अब कोई फॉर्म नहीं भरना होगा इसके लिए डिजिटल KYC मानने होगी नए नियम के अनुसार आप सिम देने वाली कंपनी के अप के जरिये सेल्फ KYC कर सकेंगे इसके लिए आपको मात्र एक रुपेड देना होगा अभी के नियम के अनुसार अगर कोई ग्रहाक अपने प्रिपेड नंबर को पोस्ट पेड में या पोस्ट पेड को प्रिपेड में चेंज करता है तो उसे हर बार KYC प्रोसेस पूरा करना होता है लेकिन अब सिर्फ एक बार ही KYC कराना होगा KYC के लिए ग्रहाकों से कुछ डॉक्यमेंट मांगे जाते हैं वसे तो ये काम जहां से सिम ले रहे हैं वहाँ जाकर करना होता है लेकिन अगर आप खुद ऑनलाइन प्लैटपॉम पर डॉक्यमेंट अप्लोड करके अपनी KYC कर लेते हैं तो इसे सेल्फ KYC कहते हैं ये वैब साइड ये अप्लिकेशन के जरीए की जा सकती है इसके लिए सबसे पहले सिम प्रोवाइडर की अप्लिकेशन फोन में डाउनलोड करनी होगी इसके बाद अपने फोन से रेजिस्टर करना होगा और एक अल्टरनेट नंबर भी देना होगा जो आपकी जानकार का भी हो सकता है इसके बाद आपको OTP भेजा जाएगा फिर आ